दोस्तों जब भी सर्दी का मौसम आता है तो हम मेंसे कई लोग अपने घरों से जल्दी बाहर नहीं निकलते हैं बलकि आग के पास जाकर बैठ जाते हैं मगर दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दुनिया का पाच्वा महादिप अंटार्टिका पूरी तरह बर्फ की चालर से ढखा हुआ है जहां पर माइनस चालिज से लेकर माइनस नबबे डिगरी तक ठंड पड़ती है जहां सूरज की रोशनी भी साल में कुछी महीनों के लिए जिस करण यहां के सम्मुद्र का पानी भी बर्फ के रुफ में जमा हुआ रहता है तो इतनी ठंड में इंसान का वहरायना लगभग नामुम्कीन है मगर दोस्तों दुनिया में कुछ जीव ऐसे भी है जो इतनी भहेंकर ठंड में भी मज़ने के साथ रहते हैं तो इसलिए दोस्तों आज हम आपको बताएंगे ऐसे ही साथ जीवों के बारे में जो इस खूल जमांदरी वाले ठंड में भी मज़े के साथ अपने दिन गुजारते हैं तो दोस्तों इससे पहले कि वीडियो शुरू करें आपसे प्लीज रिव्केश्ट है कि वीडियो अगर पसंद आ तो प्लीज उसे लाइक करें और अपनी दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे भी आपको ऐसे इंटेस्टिंग वीडियो मिलती रहें तो जार देर ना करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हेलो दोस्तों मैं हू प्रजाती प्रित्वी से दूर बरफीले अंटार्टिका और उप अंटार्टिका इलाकों पाई जाती है वैसे तो इनकी आबादी इतनी है कि इस जानवर के विलुक्त होने का कोई खत्रा नहीं है लेकिन इसकी कुछ किसमे संकट में है रेंडियर के रंग और आकार अस्थ प्रजाती है देखने में एक छोटे तेंदुवा की समान ही दिखता है मगर इसमें कोई आपसे संबन नहीं है हीम तेंदुवा लगभग 1.4 मिटर लंबे होते हैं और इनकी पूच 90-100 cm तक होती है इनका वसन 75 किलो तक हो सकता है और इनकी खाल पर स्रेटी और सफेद फर हो होते हैं और पूच पर धारिया बनी होती है इनका फर बहुत लंबा और मोटा होता है जो इने उचे ठंडे स्थानों पर भी भीशन सर्दी से बचा कर रखता है इन तेंदुवा के पैर भी बड़े और उनी होते हैं ताकि बर्फ पर आसानी से चल सके यह लगभग 15 मिटर क की एक मात प्रजाती है जो दाहार नहीं सकती लेकिन बिल्ली की तरह घुर घुरा सकती है नंबर पांच पैंग्विन दोस्तों पैंग्विन समू में रहने वाला एक पक्षी है जो उड़ नहीं सकता यह केवल दक्षीनी गुलाद विशेश रुप से अंटार्टिकाम की नीचे तेलते वे अधिकांश पैंग्विन पकड़ी गए छोटी मचलिय जींगे और अन जली जंदू को भजन बनाते हैं वे अपना लबग आधा जीवन धर्ती पर और आधा जीवन महासागरों बिताते हैं दोस्तों पैंग्विन की कई प्रजातिया पाई जाती है जि लगबग 16 इंच और वजन एक किलोग्राम तक होता है यह सारे पैंग्विन ठंडे शेत्रों में निवास करते हैं नमबर चार सी लायन सील दोस्तों सी लायन या सील जो की भालू की पूरवच प्रजाति मानी जाती है वैसे सी लायन या सील दोनों अलग-अलग प्राणी है मगर इन दोनों में बहुत ही कम अंतर होता है दोस्तों यह प्राणी हमेशा समू में रहना पसंद करता है यह एकसर समूनर किनारे पत्थरों पर लेटे हुए मिल जाता है दोस्तों सी लायन जमीन पर अपने चारों फिलिपर्स को ब्योग करके चलता है एक वैस सी लायन का वजन करीब 363 kg और आकार करीब 9 फिट तक होता है जबकि मादा का वजन करीब 181 kg और आकार करीब 6 फिट तक होता है दोस्तों सी लाइन के बहुत इब धिमान परानी होता है जो अपने भोजन में मचलियों और ऑक्टोपस को भी खा जाता है दोस्तों नमबर 3 पर आता है किलरवेल दोस्तों एजीव डॉल्फिन प्रजाती की सबसे बड़ी सदस्य है ये एक परभख्षी है जो दूसरे बड़े समुधरी जीवों का शिकार करती है जैसे कि सील डॉल्फिन जादी दोस्तों किलरवेल काफी समझदार और चचतर 65 करानी 6-8 मीटर तक और 7 इनका वजन 6 टन से भी ज़्यादा होता है जबकि मादाए 5-7 मीटर तक लंबी और 3-4 टन वजनी होती है दोस्तों वालरस अंटार्टिका में रहने वाला विशाल स्तन पाई जी हुए इसकी विशेश्टा इसके दात, मुचे और इसका विशाल चरीर है एक वेस्क नर का वजन 2000 किलोग्राम से उपर हो सकता है या मुख्य रुप से उतले समुद्र तटों के हिस्सों में निवास करते हैं और अपने जीवन का महतुपूर्ण भाग बर्फिले समुद्र में ही भोजन की तलाश में गुजारते हैं वालरस लंबे समय तक जीने वाला एक सामाजिक प्राणी है दोस्तों अंटार्टिका से बाहर आए कुछ लोग वालरस का शिकार मुख्यता है इसके मास, वसा, तुच्छा, दात और हड़ी के लिए करते हैं उनिसवी और बीसवी शताबदियों में वालरस का शिकार इसके दात और चर्बी के लिए बड़े पैमाने पर किया गया है जिसके कारण इनकी संख्या में कमी दर्ज की गई है हलाकि अब इनकी संख्या वापस से बढ़ चुकी है दोस्तो इस लिष्ट में नमबर वन पर आता है पोलर बेर या कहे धुरूविय भालू जो अंटार्टिका महादिप का सबसे बड़ा मास भक्षी जीव है जो अंटार्टिका महादिप का सबसे बड़ा शिकारी है दोस्तो एक वेर्सक नर का वजन साड़े 30680 किलोग्राम तक होता है और इनकी लंबाई 20-30 मीटर तक होती है जबकि वेर्सक मादा का आकार नर से आधा होता है और इसका वजन आमतोर पर 1500-500 किलोग्राम तक होता है दोस्तो ध्रूविय भालू का मुख्य शिकार मचलिया और सील होते है इनकी तौचा मोटी जिस पर घाने बाल होते है जिस करण ये अंटार्टिका की माइनस 80 डिगरी वाले ठंड में भी बड़े मर्जिक साथ रहते है और शिकार करते हैं ये अपना अधिकान समय जम्य हुए समूंद पर बिताते हैं दोस्तो वेग्यानिकों की माने तो ध्रूविय भालू के लिए अब ग्लोबल वार्मिंग को सबसे बड़े खत्रेक रूपें बताया गया है मुखे रूप से इस जानवर के लिए क्योंकि इसके समूंदरी बर्फ के आवास के पिखलने से प्रयाप्त भोजन खुजने में इनकी शम्ता में कमी देखी जा रही है यदि जलवायों का यहीं रुख जारी रहा दोस्तों तो धुरूवे भालू का इनके अधिकांश शेतर से अगले सौ वर्शों के भीतर इनका खात्मा हो जाएगा तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही उमिद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद जरूर आया होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार चैहिंद